हेलो दोस्तों स्वागत थे आप सभी को हमारे इस यूट्यूब चैनल आज हम इस वीडियो में बात करेंगे रेलबे ग्रूप D के एक्जाम पैटर्न के बारे में और हम इस वीडियो में समझेंगे कि जो टाइम दिया गया है रेलबे ग्रूप D के लिए उस टाइम लिमिट में हमें मैक्सिमम से मैक्सिमम कैसे अटेम्ट करना है तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं तो पहले हम जानेंगे इस एक्जाम के पैटर्न कि सब्यक्ट से कितने कॉच्चन पूछे जाते हैं तो पहले लेते हम लोग जैनरल साइंस से अटोडल आपको 25 कॉच्चन पूछे जाएंगे सब्सक्राइब से 25 सबस्क्राइब सब्लाइब मिलेंगे जनरल अवार्नेस दोनों मिला के 20 क्राइब लगा और यू टाइम मिलेगा आपको 90 मिनट्स का टाइम मिले गा इस 90 मिनट्स में आपको इस 100 questions को कैसे attempt करना है तो चलिए आगे बढ़ते हैं पहले आप जान लेते हैं जो exam होता है जो questions पुछे आते हैं किस-किस steps के होते हैं मतलब हम इसको तीन पार्ट में divide किया है एक तो हमारा हो गया एक हो गया moderate वाले पार्ट और एक होता है ठार्ड वाले पार्ट तो में maximum question ऐसे होते हैं जो आपको इजली बन जाते हैं यहां पर हमने जो बाइफरकेट किया है haard Brussels in the sense की आपको देहें और उस question को देखते ही आमसरा ऐना चागी है जीसे की जिक्के होता है 1 q cream को अब आपको आता है तो तो तूरंग आपको किलिक कर देंगे अगर आप थोरा सा भी तैयारी बेसिकली कर लेते हैं गुर्पडी के लिए तो आपको 30 question आपको देखते ही आपको आ जाएंगे मतलब 30 question आपको असानी से जिक्के के बना सकते हैं रेजिनिंग में भी ऐसे 10 question मिलते हैं जो आपको आपको देखेंगे और आपको within second आप आंसर उसको निकाल सकते हैं मैस के भी 5 से 6 question सिर्फ आपको देखना है और उसको answer मारना है तो इतना easy question आपको बना सकते हैं अब देखते हैं हम लोगों को इस easy में जिक्के में रेजिनिंग में और मैस में कितने कितने time देने होते हैं एक जिए आपको ध्यान लखिएगा कि जो question 100 question होते हैं उसमें सभी mix होते हैं जिक्के मैसा नहीं कि जिक्क अलग दिया गया रेजिनिंग को अलग और और मैट्स को अलग सभी मिक्स होते हैं तो देखिए बच्चे गलती क्या करते हैं उनको वह जब एक्जाम एस्टार्ट करते हैं तो वह पहुंची ने पाते हैं गलती यह करते हैं जैसे ही बच्चे का एक्जाम एस्टार्ट होता है तो फर्स्ट क्वेस्ट से ही सॉल्व करना करें लेकिन आपको ऐसा नहीं करना है अगर आप ऐसा करते हैं तो आप बहुत ज़्यदा टैम्पो वेस्ट कर दें क्योंकि हरे क्वेस्टन के लिए आपको 11 मार्क्स दिया गया है तो इस बात का ध्यान रखेंगे उसमें आपको सबसे स्टाइट करना है अगर आपको तो क्लिक हो गया तो इसको टीक मारेंगे नहीं तो कर जाएंगे बस स्ट सेप्ट में आपको यही करना स्ट में आपको सिर्फ में यहीं करना और आंसर करते जाना है तो ऐसे अगर करते हैं तो आपको करीब करीब 45 से 46 क्वेस्टन आपको ऐसे होंगे जो आप इजली एटेम्ट कर लेंगे ठीक है इसमें आपको लह टाइम कितने लग जाएंगे देखे जिक्के है तो आपको मैक्सिमम दस मिनट आपको 30 क्वेस्टन को सॉल्व करने मे दस मेंटन गये means 10 कवाज एंगे 10 क्वेस्टन गशने में आपको मैक्सिमम लगते तो 3-4 में मन आपको पांच मिनट लग जाते हैं और माज के एजी है तो भी आपको पांच मिन्ट मानते हैं इसमें भी आपने लगा गया डिया पोटल आपको 20 मिनट में आपने 25 मिनट में आपको 45 कोचेट को असानी से स्वाव कर लिए एक बार आपको कॉचेट नंवर वन से लेकर के हापने 100 तक पहुंच गया है ठीक है उसके बाद चलते हैं से करना करना है इस जिक्वाली आपको मॉडरेट पॉण्ट करना है में क्योई कुछ उष्मम करना होता है देखना और आंसर मरना हो लेकिन एक दो पॉचन ऐसे होते हैं कि जिसको आपको सुच को रिखिश कर समझ के आंस। देने एक तू और सीसान है सब्सक्राइब कर सकते हैं जिक्के में बागी जो मॉड्रेट हम रखेंगे रिजनिक को क्या होता है रिजनिक मतलब मतलब यह नहीं कि आपको सॉल्व करने में दिक्कते आएगी थ्वासाट टैंड ने सकता है इसमें तो इस 17 अथारा क्वेश्चन आपको यहां से मिल जाएंगे दस क्वेश्चन आपको इजली कर चुके हैं मॉड्रेट टैप्स में आपको 17-18 क्वेश्चन और मैट्स के आपको 15 क्वेश्चन लगेंगे ठेक है तो आप कितनों भी असानी से करेंगे तो इस जो है डिजिनिंग में आप 17-18 क्वेश्चन मैक्स मिवम आप 10 17-15 मीनिट ले सकते हैं 15 में इसे बना सकते हैं वैसे साव से आप आप अराम आप से भी करेंगे तो मैक्सिमम् 15 मिनट लगेगा आपको उसके बाद मैं मैत्स जानता ही है मैसरों तो इसे बंग tuba s लग गया है ठीक है बस यह भी कितना हो गया आपको 35 मिनट यहां 20 मिनट आपको इजी वाले पार्ट में लग जुका था आपको हो गया 55 मिनट टोटल मिलते हैं आपको 90 मिनट 90 मिनट मिन्स आपको 35 मिनट आपको अभी भी बचा हुआ है ठाटीफड मिनट के पास अभी बचे हुए है वे क्या होता है on average जितने भी बच्चे होते हैं easy कर लेते हैं लेकिन बच्चे खंसते हैं तो इसलिए आपको time बचाके चलना है और time आपको maximum यहां पर देना है अगर आप इस question को solve कर लिए तो आप असानी से लीड कर सकते हैं दुस्य बच्चों से ठीक है सबसे जो बाइटल रोल होता है टाइमिंग का बहुत सारे बच्चे टाइम को ही मेरिज नहीं कर पाते हैं तो आप यह गलती नहीं करेंगे और इस तरह से आप अच्छे स्कूर कर सकते हैं तो चलिए इस वीडियो को यहीं खतम करते हैं वीडियो देखने के लिए आपको क्यारि ऐसे आपका सकते हैं तो लो ही दोने